प्रत्येक बीतता हुआ वर्ष और जाता हुआ महीना अपने साथ कई संघर्षों की अनुभूतियां तो कई सफलताओं के मानक छोड़कर जाता है, जिसके आधार पर भावी भविष्य की नींव रखी जाती है। दिसंबर दो हज़ार उन्नीस Singh rashi के महानुभावों के लिए कौन सी फल सूचनाएं लेकर आ रहा है, इसकी संपूर्ण चर्चा लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ उपस्थित हैं। नवग्रह, बारह भाव और उनसे जुड़ी हुई चंद्र राशि के ऊपर आधारित गोचर की स्थितियां जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में, भले ही नौकरी हो, व्यापार हो, सर्विस इंडस्ट्री के साथ में जुड़ी हुई स्थितियां हो, और रोग तो नहीं पनप रहा है कोई, तो वहीं ऋण की स्थितियां किस तरह की पोजीशंस को सामने लाकर रख रही हैं, ये सब कुछ चर्चा जनित विषय हो जाता है। जब व्यक्ति चिंतित होता है तो उसी के ऊपर विचारशील होता हुआ खुद को विचलित कर देता है। तो जब व्यक्ति खुशियों में शुमार होता है तो निर्णय में उसके ऊर्जा देखी जाती है, और जब किसी भी संघर्ष को हम एक अवरोध मानते हैं और उसको पार करने की कोशिश करते हैं तो विजय श्री ज़रूर मिलती है। यहीं से सारे प्रतिमान स्थापित होने लगते हैं जीवन के। यही रिएक्शन और रेस्पॉन्सिवनेस में सबसे बड़ा अंतर है जिसको पाटना अत्यधिक आवश्यक होता है। मैं एक छोटा सा उदाहरण दूं। हम आपके समक्ष देने का राशिफल लेकर आते हैं, अगर वो एक दिन बाद में रिलीज किया जाए तो उसका कोई भी अर्थ विशेष नहीं रह जाता, और उसी दिन के संध्या काल के समय, यानी कि कल आठ तारीख है और अगर हम सात तारीख की शाम को उसको रिलीज करते हैं तो आप तक वो सूचना पहुंच पाती है, आप उसको समझ पाते हैं और चल पाते हैं उसी अनुसार। तो ये है समय की गतिविधियों के साथ में चल रहा कार्यक्रम। जो भी व्यक्ति इसमें कम और ज़्यादा करने की कोशिश करता है या फिर इसमें कुछ भी सांकेतिक तौर के ऊपर परिवर्तन की कोशिश करता है, वो उस लेवल के ऊपर अपनी पोजीशंस को एस्टेब्लिश नहीं कर पाता। जीवन का भी यही क्रम है, जिस समय जो काम होना है उसके साथ में पुरजोर तरीके से अपनी संभावनाओं को हासिल करते हुए बढ़ा जाए और उसके ऊपर कार्य भी उसी अनुसार किया जाए। खैर, ये तो एक चर्चा रही। सर्वप्रथम सूर्य प्रधान राशि के जातकों के लिए ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का वर्णन। चंद्रमा प्रतीकात्मक तौर पे राशि स्थान में ही विराजित करके दिखाए गए हैं, इनकी पोजीशंस को परिवर्तित करके दिखाना संभव नहीं है। तो वहीं सूर्यदेव ग्रहों में राजा, आत्मा के कारकाधिपति ग्रह सोलह दिसंबर की दोपहर तक तो वृश्चिक राशि में विराजमान रहेंगे और उसके बाद में धनु राशि स्थान में बृहस्पति के साथ में विराजित हो जाएंगे। यहाँ ये एक महत्वपूर्ण तरीके से नोटिफाई करने लायक बात है कि देव गुरु बृहस्पति मूल त्रिकोणस्थ हो गए पांच नवंबर की सुबह से, किंतु यहाँ पर जैसे ही सूर्य के आवरणीय प्रभाव क्षेत्र में आ जाते हैं तो तारा ग्रह अस्तगत हो जाते हैं, कंबस्ट अप्रोच में आ जाते हैं, किंतु यहीं विराजमान रहेंगे धनु में ही बृहस्पति भी। तो वहीं पे शनिदेव भी अपनी अंशगत व्यवस्थाओं में बिल्कुल धनु राशि में अंतिम छोर की ओर अग्रसर है। चौबीस जनवरी दो हज़ार बीस को अपनी पोजीशंस को चेंज करेंगे। उसके पहले सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस के समय अंतराल के बाद से ही ये भी अस्तगत हो जाएंगे सूर्य देव के आवरणीय प्रभाव क्षेत्र में आ जाने की वजह से। राहु और केतु मिथुन और धनु में क्रमशः उच्चस्थ विराजमान है। देखिए, मोक्ष कारक ग्रह भी पंचम स्थान में यहीं विराजमान रहेंगे। तो वहीं पे बुध मानसिक चेतना के अधिपति ग्रह चतुर्थ स्थान में नेष्ट कारक स्थितियों का निर्माण करते हुए विराजमान रहेंगे महीने के बीस दिनों के अंतराल तक। ये एक समय गतिविधि है। तो वहीं पे ग्रहों में सेनापति एक दिसंबर से पच्चीस दिसंबर तक, हालांकि दस नवंबर से ही तुला राशि स्थान के भीतर प्रवेश करने वाले होंगे, किंतु इस समय अंतराल में स्पेसिफिकली तुला राशि में ही विराजमान रहेंगे और इसके बाद में वृश्चिक की ओर गमनशील हो जाएंगे, स्वराशि स्थान की ओर गमनशील हो जाएंगे। तो एक और महत्वपूर्ण स्थिति, शुक्र मकर राशि स्थान के भीतर विराजित रहने वाले रहेंगे पंद्रह दिसंबर के अंतराल के बाद से। तो ये सारे ही प्रभाव किस तरह से आएंगे, आइए समझने का प्रयास करते हैं। सर्वप्रथम मैं अगर राशि स्थान की चर्चा करूं, जिससे ओवरऑल पोजीशंस को देखा जाएगा और हमारे कॉन्फिडेंस के ऊपर कैसे प्रभाव रहेंगे, ऊर्जा एनर्जी का प्रवाह किस तरीके से चल रहा है ये जाना जाए, तो एक से चौदह दिसंबर तक के अंतराल में देवगुरु बृहस्पति जब उदयकालिक स्थितियों में रहकर नौवीं दृष्टि से राशि स्थान को देखने वाले होंगे, तो यहां पर आपके लिए धैर्यपूर्वक कॉन्फिडेंस की पोजीशन बनी रहेगी। भाग्य का सपोर्ट पुरजोर तरीके से आपके लिए स्थापित रहने वाला रहेगा। तो वहीं अगर एक महत्वपूर्ण स्थिति देखी जाए तो सोलह दिसंबर के बाद से ही सूर्यदेव अपने राशि क्रम के यहां से नवम पंचम का संबंध बनाकर विराजमान रहेंगे। आप लंबे समय से जॉब की तलाश में थे, भाग्य का सपोर्ट नहीं मिल पा रहा था, कामकाजी जीवन में उस तीव्रगामी अप्रोच के साथ में बढ़ने के प्रयास में आप थे, किंतु सफलता नहीं मिल पा रही थी। ये नवम पंचम का संयोग, ये लाभ के साथ में बृहस्पति की जुड़ी हुई स्थितियां, राहु का एकादश स्थान में पुण्य फलों का उदय करना, ये सारी ही पोजीशन उस आधार के ऊपर आपके महीने का जो सेकंड फेज है, जो कि सोलह दिसंबर से इकतीस दिसंबर के मध्य का रहेगा, वहां बेहतरीन पोजीशन बनाता हुआ देखा जाएगा। आप अपने कंफर्ट जोन को छोड़ना चाहते हैं, एक नए स्तर की ओर बढ़ना चाहते हैं, तब भी ये समय आपके लिए बहुत बेहतर है, शानदार बना हुआ है। शिक्षा क्रम में कोई भी परिवर्तन करना चाहते हैं, this time frame is precisely good for you. उस समय आप बढ़ने का काम आसानी से कर सकते हैं। तो एक और महत्वपूर्ण स्थिति, एक से पंद्रह दिसंबर तक जब सूर्यदेव हृदय स्थान में विराजमान रहेंगे, तो जो भी महानुभाव कुछ मेजर चेंजेस की ओर जाना चाहते हैं, किसी प्रॉपर्टी में चेंजेस की ओर जाना चाहते हैं या जॉब में चेंजेस की ओर जाना चाहते हैं, इस समय थोड़ा सा खुद को रोक कर रखिएगा।
तो वहीं इस शुरुआती अंतर के ऊपर एक से पंद्रह दिसंबर की अगर मैं बात करूं तो डिसीजंस के अंदर भी थोड़ी सी ऊहापोह बनी रहेगी, कंफ्यूजन्स क्रिएट होने वाले रहेंगे। वो क्यों? क्योंकि एक तो बुध मानसिक चेतना के अधिपति मंगल के राशि स्थान में विराजमान, राजकुमार की श्रेणी वाले ग्रह है, तो वहीं पे इंपॉर्टेंट प्लेनेट भी हैं ये। इसी वजह से जब सूर्य बुध का बुधादित्य योग हृदय स्थान में, मानसिक सुख के स्थान में, माता स्थान में और भूमि स्थान में बना रहेगा तो इस पोजीशन में निर्णय में थोड़ी सी दुविधा देखी जाती है। हालांकि यहां पर एक तर्क भी दिया जाता है कि सूर्यदेव सातवीं दृष्टि से यहां दशम स्थान को, आजीविका के स्थान को देखने वाले हैं, किंतु आजीविका के स्थान की पोजीशंस भी इस समय अंतराल के पहले की पोजीशन में इतनी सॉलिड अप्रोच के साथ में जुड़ी हुई नहीं रहने वाली है। इसीलिए थोड़ा सा ध्यान रखकर चलने की आवश्यकताएं रहेंगी ही रहेंगी। यहां पर ये जरूर आप नोटिफाई करके चलने वाले हों। शुरुआती पंद्रह दिन डिसीजन के हिसाब से बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव होकर चलने की रिक्वायरमेंट मांगते हैं, तो दूसरा अंतर पूरी क्लैरिटी के साथ में आपको आगे बढ़ाने वाला रहेगा ही रहेगा। व्यापारिक उन्नतिशीलता के अंदर कहीं भी कंफ्यूजन हो तो हम सोलह तारीख को खुद के लिए अंकित करके रखें कि इसके बाद कोई भी डिसीजन जो निर्णायक अप्रोच के साथ में लेना है हम जाएंगे, उसके पहले थोड़ा सा रुक कर चलने वाले रहेंगे हम। ये जब हम ध्यान रख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो खुद के लिए आने वाले संकटों को बचाकर आगे बढ़ने वाले भी होते ही होते हैं। सेकंड हाउस की पोजीशंस की अगर मैं बात करता हूं तो द्वितीयेश बुध स्वयं चतुर्थ स्थान के साथ में जब नेस्ट कारक स्थितियों में हो, कम्युनिकेशन के फील्ड में आपको किसी भी महत्वपूर्ण परिवर्तन से बचना चाहिए। सुपीरियर अथॉरिटीज जो भी हैं, भले ही आप मार्केटिंग के फील्ड में हैं, रेडियो जॉकी हैं, इवेंट मैनेजमेंट की कंपनी के साथ में कोलैबोरेशन में एंकर आदि आप हैं, या फिर कोई भी ऐसा क्षेत्र विशेष है जो कि पी आर संबंधी स्थितियों के साथ में चलता है, पब्लिक रिलेशंस जहां पर बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, या फिर पब्लिक स्पीकिंग के अंदर आपका बहुत ज्यादा जुड़ाव रहता है, जो भी कम्युनिकेशन आप करें उसमें बहुत ज़्यादा कंसाइज और क्लियर रहने की कोशिश करें तो बेहतरी बनी रहेगी। आप क्या कह रहे हैं और व्यक्ति क्या समझ रहा है उसके अंदर डिफरेंस पूरे तरीके से स्थितियों को पाट देता है और उसे ही हम कम्युनिकेशन गैप कहते हैं। मानसिक स्थितियां उस स्तर की तरफ लेकर जा सकती है, सावधान रहिएगा। तो वहीं पे कुटुंबी जनों के साथ कोई भी भूमि विवाद आपका चल रहा था तो एक से पंद्रह दिसंबर तक निर्णय को अगर टालते हैं या फिर खुद में धैर्य उस लिहाजा स्थापित करके रखते हैं तो बेहतरी आपके लिए बनी रहेगी। फाइनेंशियल कैलकुलेशन के बेस पर अगर मैं बात करूं तो पांच दिसंबर के पहले का समय बेहतर और पच्चीस दिसंबर के बाद का समय भी बेहतर। पांच से पच्चीस दिसंबर तक कोई भी ऐसा निर्णय लेना है जिसमें बड़ी डील को फाइनलाइज करना है, आप बहुत श्योर हैं तभी आगे बढ़ें, किंतु उसके अंदर भी एक बात ध्यान रखिएगा कि सोलह दिसंबर से लेकर जो पच्चीस दिसंबर तक का समय अंतराल है, अगर कहीं पे हल्की फुल्की रिस्क लेने की आवश्यकता हो तो आप बढ़ने का कार्य वहां पर कर सकते हैं। ये जरूर ध्यान रखकर चलने का प्रयास आप कीजिएगा। पराक्रम स्थान की अगर मैं चर्चा करूं तो थर्ड हाउस में मंगल की पोजीशंस है और वो भी शुक्र के राशि स्थान में, भाग्य स्थान और कर्म स्थान को देखने वाले हैं। बुध जो कि वाणिज्य के अधिपति और साथ ही साथ में मंगल की ऐसी पोजीशंस जब जुड़ी हुई हो तो आप अगर स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी हैं, कोई कोच चेंज करना चाहते हैं, स्पॉन्सर अगर आप ढूंढ रहे हैं, उन सारे ही क्षेत्र विशेष के अंदर यह समय बेहतरी के साथ में रिजल्ट लेकर आता हुआ देखा जाएगा। जहां पर I T field में, टेक्निकल फील्ड में खुद को एक्सप्लोर करके चलने की आवश्यकताएं होती है, जहां पर प्रमोशन आदि के लिए आपको स्वयं को चेहरा बनाकर आगे रखना होता है, वो सारे ही क्षेत्र विशेष के अंदर एक तीव्रगामी स्थिति आपके लिए देखी जा सकती है। भाइयों के साथ संबंधों में कोई भी उतार और चढ़ाव नहीं आए, ये ध्यान रखकर आप चलिएगा तो वहीं पे महत्वाकांक्षाएं हावी रह सकती हैं। वो महत्वाकांक्षाएं हावी भी नहीं रहे और हम बहुत ज़्यादा स्तर के ऊपर खुद को परेशान करने वाले भी नहीं रहे। ये भी हम जितना समझेंगे और जितना बेहतरी से चलेंगे उतना खुद के लिए संभावनाओं को और अच्छे से पॉजिटिव करने वाले रहेंगे ही रहेंगे। फोर्थ हाउस की अगर मैं चर्चा करूं तो यहां पर नेस्ट कारक स्थितियां हैं। इसी वजह से जब पोजीशन बुध की ऐसी बनी हुई हो तो व्यक्ति भूमि संबंधित निर्णय नहीं ले। इंश्योरेंस इंडस्ट्री में आप जुड़े हुए हैं, किसी भी फैब्रिकेटेड कमिटमेंट से आपको बचकर चलने की कोशिश करनी चाहिए। मानसिक सुख इस स्तर के ऊपर नहीं देखा जा सकता, थोड़ी सी घबराहट और अज्ञात भय बने रहेंगे। ओवर इमेजिनेशन के साथ में आप खुद को परेशान करने वाले रहेंगे। किंतु जो भी व्यक्ति कलमकार है या जो कंटेंट राइटिंग के साथ में जुड़े हुए हैं, स्क्रिप्ट राइटिंग के साथ में जुड़े हुए हैं, जहां पर व्यक्ति को एक अलग निगाह की आवश्यकता होती है, डायरेक्शन का फील्ड, उन सारे ही क्षेत्र विशेष के अंदर बुध की पोजीशन कहीं ना कहीं आपको फायदा भी देने वाली रहेगी। ये आप ध्यान रखें। कोई भी भूमि संबंधित काम है, पच्चीस दिसंबर के बाद आप उसे आगे बढ़ाने की ओर आसानी से जाने वाले रह सकते हैं। ये ज़रूर आप ध्यान रखकर चलिएगा। तो वहीं पे माता स्थान के साथ में आपका जुड़ाव अगर नहीं हो पा रहा था तो एक से पाँच दिसंबर और पच्चीस से इकतीस दिसंबर तक की पोजीशन उस और आपको लेकर जा सकती है। तो वहीं पे अगर आप अपनी नेटिव के साथ में किसी बिजनेस को जोड़ना चाहते हैं, शुरुआती संघर्ष रहेंगे किंतु सफलता भी मिलती हुई देखी जा सकती है। बढ़ने का प्रयास आपको जरूर करना चाहिए। पंचम स्थान फिफ्थ हाउस के अंदर बृहस्पति मूल त्रिकोणस्थ, एजुकेशन के लिहाजा कोई चिंता नहीं। एक से चौदह दिसंबर तक का समय बहुत बेहतर, उस समय कोई भी डिसीजन आप लेने की तरफ जा सकते हैं। दूसरे स्तर के ऊपर अगर मैं यहां पर बात करूं तो आप पाएंगे कि जब बृहस्पति अस्तगत हो जाएंगे तब भी उस पोजीशन के अंदर नवम स्थान को, राशि स्थान को, लाभ स्थान को देखने वाले रहेंगे, तो कहीं भी विचलित हुए बिना आप कामकाजी स्तर को नए लेवल की तरफ लेकर जा सकते हैं। एजुकेशन की किसी भी विधा के साथ आप समझाने के काम से जुड़े हुए हैं, प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं, बिजनेस कोच हैं, लाइफ कोच हैं या फिर मोटिवेशनल स्पीकर हैं, उन सारे ही क्षेत्र विशेष के अंदर आपके लिए उत्तरोत्तर प्रगति देखी जा सकती है। विजुअलाइज करके किसी भी क्षेत्र के अंदर कोई डिसीजन लेना होता है, टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करना है एजुकेशन के लेवल के अंदर, ये समय बेहतर बना हुआ है। आपका कैलिबर एक्सपोज होके सामने आएगा और एक्सप्लोर होके अच्छे रिजल्ट्स भी सामने रखने वाला रहेगा। जिन भी महिलाओं ने कंसीव कर रखा है उनको थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत यहाँ पे बनी रहेगी, ये जरूर आप ख्याल रखें। आकस्मिक धन लाभ की स्थितियों में प्रथम स्तर के ऊपर लाभ, तो उसके बाद में थोड़ी सी गफलतें देखी जा सकती है, कंफ्यूजन्स देखे जा सकते हैं, ये भी स्मृतियों में रखकर चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। किंतु आप अगर कला के क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़े हुए हैं, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, अगर आप मेडिको फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं और अब एजुकेशन को नए लेवल की तरफ लेकर जाना चाहते हैं, ये समय विशेष बहुत बेहतर बना हुआ है। सिर्फ फाइनेंशियल फील्ड के अंदर थोड़ा सा रुकावटें और बाधाएं आती हुई देखी जा सकती हैं। सिक्स्थ हाउस की पोजीशंस की अगर मैं चर्चा करूं तो शुक्र यहां विराजमान है। सेकंड के साथ में रिलेट करते हुए अगर हम बात करें तो देखिए षष्ठेश इस माह के अंतराल में और साथ ही साथ में अगले माह के अंतराल में भी स्वयं से द्वादश विराजमान रहेंगे, फिर तो राशि स्थान के अंदर ही आने वाले हैं। तो इसी वजह से लग्जरी के ऊपर खर्चा करके कोई भी लोन, फाइनेंशियल बर्डन बढ़ाने से जितना आप बचेंगे उतनी ही बेहतरी आपके लिए यहां पर रहने वाली है। प्रथम दृष्टिगोचर स्थिति ये रही। तो दूसरे लेवल के ऊपर अगर मैं बात करूं तो जो शत्रु आपको सता रहे थे, आप उनके सामने जाने से या उनको अपफ्रंट होके कुछ भी कहने से थोड़ा सा बचने का प्रयास करें, धैर्यपूर्वक चलें। शत्रु का अर्थ ये नहीं है कि कोई भी व्यक्ति विशेष आपके सामने क्लैशेस के लिए आ गया। शत्रु का अर्थ ये भी है कि ऑफिस में कोई बैक बाइटिंग कर रहा है, व्यापार के अंदर जो प्रतिस्पर्धी था वो कहीं ना कहीं परेशान करने का काम कर रहा है, वहां से भी ये समय अंतराल आपको थोड़ा सा संभल कर चलने की ओर इशारा करता है। डिप्लोमेसी के साथ में चलने का प्रयास कीजिएगा आप। तो वहीं पे अगर मैं रोग की बात करूं तो जो भी डायबिटीज टाइप टू की जो पोजीशन होती है या फिर उसके अलावा मूत्र संबंधी रोग हो गए, इसके साथ ही साथ में जो स्किन डिजीज संबंधी प्रॉब्लम्स होती है, सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। खान पान के ऊपर नियंत्रण रख के चलें। षष्ठात में षष्ठ की स्थितियों की अगर बात करूं, सिक्स टू सिक्स की अगर मैं बात करूं तो बुध की पोजीशन भी छह आठ के संबंध के साथ में इस माह के मुख्य अंतराल में जुड़ी रहेगी। थायराइड जनित कोई भी रोग है या फिर मसल के स्ट्रेन के साथ में जुड़ा हुआ कोई भी रोग है, हार्ट संबंधी डिजीज है, एक से पंद्रह दिसंबर तक वहां संभल के रहने की आवश्यकताएं रहेंगी। तो उस क्षेत्र विशेष में थोड़ा सा ध्यान देकर चलने की गुंजाइश खुद के लिए रखिएगा। भले ही कामकाजी जीवन में कितना भी व्यस्त रहें, किंतु शारीरिक स्वास्थ्य को अक्षुण्ण रखने के लिए कुछ समय आप जरूर निकालते चले जाएं।
सेवेंथ की पोजीशंस के साथ में देखिए, शनिदेव मूल त्रिकोण से सप्तम को देख रहे हैं, गृहस्थ में डोमिनेशन रहेगा, उससे कोई भी दुराय नहीं रह रही है यहाँ पे। तो दूसरे स्तर के ऊपर मैं अगर बात करूं तो व्यापारिक स्तर में बिजनेस पार्टनरशिप के साथ में बढ़ना चाहते हैं आप, ये समय निर्णय लेने के हिसाब से मनोनुकूल बना हुआ है, कतई विचलित होने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने घर परिवार के सामने किसी भी लव लाइफ की पोजीशन को रखना चाहते हैं और गृहस्थ में मंगलाचरण की स्थितियां भी उनके साथ में ही खोज रहे हैं, ये समय उस हिसाब से भी बहुत बेहतर है। अपने निर्णय को आप सामने रखें और पूरे तरीके से आत्मविश्वास के साथ में स्थितियों को समझाएं भी। निर्णय प्रगतिशीलता के साथ में जीवन को नए फ्रेम के साथ में दिखाने वाला रहेगा ही रहेगा। बिजनेस में यहां पर अगर आप स्टील इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के साथ में जुड़े हुए हैं, रियल एस्टेट स्थायित्व का कोई भी कामकाज या फिर सर्विस इंडस्ट्री या मेटल के साथ में जुड़े हुए लोग हैं, इनिशिएटिव लेने के लिहाजा ये समय अच्छा है। उसके लिए कोई भी लोन आदि लेते हैं, कहीं कोई परेशानी और दुविधा नहीं है आपके लिए। अष्टम स्थान देखिए, अष्टमेश होकर बृहस्पति स्वयं पंचम स्थान में रिसर्च के साथ में जुड़े हुए जो भी जातक देश और विदेश में रहते हैं, अपनी संभावनाओं को तलाशते हैं, किंतु वो भी समय का उतना ही आदर करते हैं कि हमने एक समय के अंतराल में इतना कुछ कर लिया था कि जो कि दो साल के अंदर नहीं हो पाया, और ये सिर्फ दो महीने का टाइम फ्रेम था जिसमें इतना कुछ कर लिया जो अगले दो सालों के अंदर अचीव नहीं कर पाए। अभी कुछ ब्लॉकेजेस हैं जो हम नया क्रिएटिव सोचने की ओर जा रहे हैं, जो रिसर्च कर रहे हैं, दिक्कत परेशानी आ रही थी, किंतु अब जो बृहस्पति की पोजीशन आपके लिए आई है वो वहां पर आपको नए सिरे से एजुकेट करके काफी कुछ नया सिखाकर आगे बढ़ने वाले फ्रेम में रखेगी ही रखेगी। हिडन प्रॉब्लम्स जो सता रही थी उस पर नियंत्रण लगने की पूरी संभावनाएं हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। वहां से कोई भी विचलित और परेशान होने वाली स्थितियां नहीं है आपके लिए। एक बात तो ये रही, तो दूसरे अंतर के ऊपर मैं बात करूं, आप मेटल संबंधी किसी भी कार्य विशेष में नई शुरुआत की ओर अग्रसर होना चाहते हैं, जा सकते हैं आप आसानी से, कहीं भी रुकिएगा मत, हिचकिचाइएगा मत बिल्कुल भी। नवम स्थान, नवमेश की अगर हम चर्चा करते हैं तो मंगल की पोजीशंस को आप देखते हैं तो पराक्रम स्थान में विराजित हैं। भाग्य का उतना सपोर्ट नहीं मिल पाएगा, किंतु जब भी व्यक्ति कर्मशील हो जाता है तो मंगल उसके भाग्य के द्योतक के रूप में अच्छे रिजल्ट देने वाले होते हैं। अग्नि तत्व प्रदान ग्रह हैं, उसी पोजीशंस में रिजल्टेंट को भी सामने लेकर आते हैं और आजीविका के माध्यम को भी बड़ी ही आसानी के साथ में बढ़ाकर चलाने वाले होते ही होते हैं। ये आप ध्यान रखकर चलने का प्रयास कीजिएगा बेहतरीन तरीके से। तो वहीं पे उच्च शिक्षा के स्तर के साथ में जुड़ी हुई ये पोजीशंस भी बहुत अच्छे रिजल्ट लेकर आ रही है। टेक्निकल क्षेत्र के साथ में जुड़े हुए महानुभाव अगर हायर एजुकेशन के लिए बाहर जाना चाहते हैं, ये टाइम फ्रेम आपके लिए बहुत बढ़िया है। आध्यात्मिक चेतनाएं उस स्तर के ऊपर विकसित होती हुई नहीं देखी जाएंगी यहाँ पर। अब उत्तरोत्तर बलि केंद्र दशम स्थान, दशमेश होकर शुक्र की पोजीशन अष्टम स्थान के साथ में जुड़ी हुई है। आजीविका के स्थान के साथ में जब शुक्र की पोजीशंस इस तरह से जुड़ी हुई हो और ऐसे डिस्टर्बेंसेस सामने आते हों तो एक महत्वपूर्ण स्थिति यह है कि आप खुद को बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में रखने से बचें। पहली बात तो ये वर्किंग एक्सपर्टीज के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, वो ही आपकी जॉब को पूरे तरीके से सेव रखने वाली होती है। डिसिप्लिन का बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, आप डिसिप्लिन आपका बिगड़ सकता है, जो स्व अनुशासन होता है उसमें थोड़ी सी कमी रह सकती है। तो वहीं पे प्रबंधन संबंधी जो गुण होते हैं वहां विकास क्रम जरूर आसानी से आपके लिए देखा जा रहा है। जॉब में चेंजेस की ओर आप जाना चाहते हैं तो थोड़ा सा शुरुआती स्तर के ऊपर और रुक कर बढ़ने का प्रयास करेंगे तो बेहतरी आपके लिए बनी रहेगी। फैशन टेक्नोलॉजी हो, टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो, उसके अंदर कोई भी बड़ा निर्णय लेने से आपको रोकना चाहिए, थोड़ा सा संभल कर चलना चाहिए। वहीं एकादश स्थान, राहु एकादश स्थान में पुण्य फलों का उदय करने वाले हैं, तो यहां पर आकस्मिक धन लाभ की स्थितियां भी वैसे ही बनती हुई दिखाई देती हैं जैसा कि आपके लिए जीवन के सर्वांगीण लाभ की स्थितियां। कर्ज मुक्त होना भी अपने आप में लाभ के साथ में चलना है, वो भी पोजीशन हल्के फुल्के स्तर पर बनती हुई दिखाई दे रही है। किंतु जैसे ही रुपया पैसा जुड़े तो आप दो दूनी चार और चार दूनी आठ के साथ में होने से बचिएगा, रोक कर रखिएगा खुद को थोड़ा सा। अनर्गल खर्चों के साथ में शुक्र आपको फैसिनेशन के साथ में ले सकते हैं। व्यक्ति कहता है कि समय कैसे काम करता है, मैं आपको यह बता रहा हूं कि समय की गणित के साथ में आप चल रहे हैं। कोई व्यक्ति विशेष आया जिसकी जिंदगी के अंदर एक अलग तरीके की लग्जरी है, आपने कंपेयर करना शुरू किया, कंपेयर करने के साथ में खर्चे भी उसी स्तर के ऊपर बढ़ाने शुरू किए, और फिर एक समय आया जो थोड़ा सा स्लगिश था, हम उसके लिए प्रिपेयर ही नहीं थे क्योंकि हम कंपैरिजंस के अंदर जी रहे थे। जिंदगी सरल हो, सुगम हो, कंपैरिजंस के साथ में नहीं हो। जितना हम कंपैरिजन के साथ में उलझते हैं उतना ही खुद को किसी न किसी हीन भावना से ग्रसित पाते हैं। ये मानवीय मनोवृत्ति है जो कहीं ना कहीं ज्योतिष के साथ में जुड़ी हुई है और उसको समझना अत्यधिक आवश्यक रहता है व्यक्ति के लिए। तो जीवन के सर्वांगीण लाभ है, किंतु get rid of the fascinated approach, जितना उससे बचकर चलेंगे उतनी ही बेहतरी रहेगी। द्वादश स्थान, यहां की अगर मैं चर्चा करूं तो व्यय पे, जैसा मैंने लाभ के साथ में जुड़ी हुई पोजीशंस में बोला, संभल कर चलिएगा, किंतु विदेश संबंधी यात्राओं में यह संभावनाएं बहुत बेहतर बनी हुई है। आपको कहीं भी रुकने की, थकने की आवश्यकताएं नहीं है, बढ़ते चले जाएं आप। धार्मिक यात्राओं का प्रायोजन आपको यहाँ ज़रूर करना चाहिए। छोटी छोटी यात्राएं लाभ देने वाली रहेंगी ही रहेंगी।
ये जो वर्ष का अंतिम अंतराल है आपको नए सिरों के साथ में अग्रसर करने वाला है। थोड़े से एक्सपीरियंसेस देगा, किंतु इन थोड़े से एक्सपीरियंसेस के अंदर बहुत बड़े लाभ भी छुपे होंगे, ये आप हमेशा समझकर चलिएगा। तो Singh राशि के महानुभावों के लिए आज मैं वाणी को यहीं विराम देता हूं। मासिक राशिफल की गतिविधियों की मैं चर्चा करूं तो जनवरी दो हज़ार बीस में मुलाकात और साथ ही साथ में वार्षिक वर्षफल के साथ में भी जल्दी ही मुलाकात आप सभी के साथ में होगी ही होगी। तब तक के लिए आभारी हूं और कोटिशः धन्यवाद।